गलतेश्वर महादेव मंदिर एक ऐसा अनोखा मंदिर है जहां भगवान शिव खुद शिवलिंग के रूप में प्रकट हुए थे इसलिए इसको स्वयमभू भी कहा जाता है। यहां मंदिर इतना खास क्यों है आईए जानते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यहां मंदिर भारत के गुजरात के खेडा जिले में डाकोर के पास सरनाल गाव में स्थित है। प्राचीन समय में गालव रिशी ने 10,000 वर्ष तक भगवान शंकर की तपस्या की थी। जिससे प्रसन होकर भगवान ने शिवलिंग के रूप में गालव रिशी को दर्शन दिये थे। अर्थात यहां एक स्वयंभू शिवलिंग है। इस शिवलिंग पर गलती नदी के जरने से लगातार अभिशेक होता रहता था। जिसके कारण इसका नाम गलतेश्वर महादेव पड़ा था। फिलहाल एक देड़ वर्ष से जरना बंद कर दिया गया है। मही एवं गलती नदी के संगम स्थान पर यहां मंदिर होने के कारण इसकी विशेश महिमा है। तकालीन समय में कुंतलपुर नाम का नगर था। जिस पर पूर्व राजा चंद्रहास राज्य करते थे। उन्होंने ही इस मंदिर का निर्मान कराया था। लेकिन इसके बाद मुगल सामराज्य दौरान आक्रमन होने से मंदिर को तोड़ गिराया था। झालो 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 झाल झाल